लोकोक्तियाँ, परिभाषा। लोक में प्रचलित वह उक्ति जिसमें बात को संक्षिप्त रूप में कहा जाता है, लोकोक्तियाँ कहलाती हैं। जैसे, अंत भला तो सब भला, अच्छे काम का परिणाम अच्छा होता है। बच्चों, शब्द ये है अर्थ, ये वाक्य प्रयोग आप लोग खुद से करिए। जैसी करनी वैसी भरनी, किए का फल भोगना पड़ता है। चोर की दाढ़ी में तिनका, अपराधी व्यक्ति स्वयं भयभीत रहता है। नाच न जाने आंगन टेढ़ा, अपनी अयोग्यता का दोष दूसरों को देना। उल्टा चोर कोतवाल को डांटे, दोषी व्यक्ति द्वारा निर्दोष पर आरोप लगाना। एक अनार सौ बीमार, एक वस्तु के कई ग्राहक। काला अक्षर भैंस बराबर, बिल्कुल अनपढ़ होना। खोदा पहाड़ निकली चूहिया, मेहनत अधिक पर लाभ कम। आम के दाम, सॉरी, आम के आम गुठलियों के दाम, दोहरा लाभ। क्लियर बच्चों? अब हम लोग इसी टॉपिक पे कुछ बहुविकल्पी प्रश्न आइए देखते हैं। बहुविकल्पी प्रश्न, साधारण अर्थ के स्थान पर विशेष अर्थ प्रकट करने वाला वाक्यांश क्या कहलाता है? तीन ऑप्शन है बच्चों, फर्स्ट मुहावरा, सेकंड लोकोक्ति, थर्ड दोनों। अब आपको दो मिनट का समय दे रहे बच्चों, सोच के बताइए कि इसका उत्तर क्या होगा। राइट आंसर हो जाएगा बच्चों मुहावरा। लोकोक्ति शब्द कितने शब्दों से मिलकर बना है? दो शब्दों से मिलकर बना बच्चों। राइट आंसर ब। अंग अंग ढीला होना मुहावरे का क्या अर्थ है? बहुत प्रसन्न होना, बहुत मेहनत करना, बहुत थक जाना। राइट आंसर हो जाएगा बच्चों स, बहुत थक जाना। Thank you for watching video.